Hey guys, welcome back. दोस्तो, Realme XT device के लिए पिछले कुछ मन्द से कोई भी न्य अपडेट रोलाउट नहीं किया गया है और सबी उजर्स वेट करें लेटेस्ट अपडेट के लिए and finally अभी Realme XT device के लिए जो मार्च मन्द का लेटेस्ट अपडेट है वो इंडिया में रोलाउट होना स्टार्ट हो चुका है अपडेट का वर्जन आप देख सकते हैं C-Dude 11 ये अपडेट आपको मिल जाता है 285 MB सबडेट का साइज है and इस अपडेट को इंस्टोल करने वा डिवाइस में कुछ न्यू चेंजिस आपको मिल जाते हैं तो आज की इस वीडियो में इसी अपडेट के बारें बात करेंगे क्या कुछ चेंजिस आपको मिल जाते हैं सबको ये update उनके device में कब तक मिलेगा अगर आपको नहीं मिला है और सब यूजर्स वेट करें Realme UI 2.0 और Android 11 के update के लिए तो finally वो update कब तक रोल आउट होगा तो सारी information आपको मिलेगी वीडियो को एंड तक आप देखते रिए और ऐसी interesting वीडियो के लिए वीडियो जरू से like कीजिए चैनल को भी तक आपने subscribe नहीं किया तो subscribe करके बगल का जो bell icon है उस पे all select कीजिए ताकि कोई भी वीडियो आए किसी भी latest updates की तो इसकी information सबसे पहले आपको मिल जाए दोस्तो बात करें new update के बारे में तो सबसे पहले update का full version आप check out कर सकते है rmx 1921-11-c.11 का ये update आपको मिल जाता है जो last update था वो था c.10 यानि january मंत का last update था and February में कोई भी update रोल आउट नहीं हुआ था लेकिन दोस्तो finally realme ने जो March मंत का update है वो रोल आउट कर दिया है c.11 का 285MB सब्डेट का साइज है अगर आपके device में अभी तक ये update आपको नहीं मिला है तो 6-7 days में next week के end तक ये update जोरू से आपको मेंट जाएगा मुझे भी अभी के लिए मेरे device में ये update नहीं मिला है जेश्ट अभी अभी इस update को realme की तरफ से आज ही rollout किया गया है तो सोचा कि वीडियो बना कर आपको information provide कर दूँ और साथ में most awaited यहाँ पर जो update है 2.0 का और जो end route 11 का वो आप देख सकते हैं मैंने अपने realme 7 में already install करके रखा है तो इसमें यार काफी सारे features तो आपको मिलते हैं और सभी लोग excited हैं इन features को test करने के लिए तो ये update के बार में वीडियो में आगे बात करेंगे उससे पहले दोस्तों इस update का जो अभी rollout wise के change log के बारे बात कर लेते हैं ज्यादा कुछ नहीं हैं बताने को आप देख सकते हैं चेंज लोग में आपको मिल जाता है March का 2021 का latest Android security पहसे लाए और जो किया काफी सही बात है आपके यहाँ पर system की जो security उसको थोड़ा optimize करेगा नेक्स आप देख सकते optimize किया गया system performance को और improve किया गया system stability को तो last update की जो bugs थे बताया गया है थोड़ा बहुत fix किया गया है जैसे की control center से related option था जो bug अगर आपको मिल रहा था इससे related तो finally fix हो चुका है and default ringtone set करने में अगर कोई problem आ रही थी तो उसे भी fix कर दिया गया है इसके लाव दोस्तो PUBG में voice failure issue आ रहा था तो finally वो भी fix हो चुका है तो ज़्यादा कुछ major changes नहीं है एक मेरे friend ने install किया था उससे मैंने just short time review लिया है तो उसने मुझे बताया कि camera में ज़्यादा improvements नहीं है camera performance पहले ही जैसी है अभी भी camera में improvements करने के जरूर थे लेकिन दोस्तो अपडेट के साथ camera की जो problem है वो यहाँ पर fix नहीं हुई है तो यही कुछ इस update में मिल जाता है और दोस्तो अगर आपको Realme XT device के लिए back or purchase करना X2 पे भी same लगेगा अगर आपको tempered glass purchase करना है different color option available है cover के तो इसका link आपको description मिल जाएगा आप purchase कर सकते है दोस्तो बात करी जाएं यहाँ पर Realme UI 2.0 के update के बारे में उससे पहले दोस्तो आपको बदा दो अगर अभी तक आपने हमारे telegram group को join नहीं किया है तो जुरू से आप join कर लीजिए इसका जो detail से description है आपको मिल जाएगा किसी भी device में कोई भी information आती अपडेट से related अगर आपको कोई question है query है तो आप मुझसे यहाँ पर chat के दूरू पूछ सकते हैं तो free time में जुरूर reply करूँगा तो आप join कर सकते हैं दोस्तो बात करें यहाँ पर realme UI 2.0 और android 11 update के बारे में तो realme X3 device के साथ-साथ realme 3 pro, 5 pro और जो realme X device है उसके लिए भी update को rollout किया जाएगा यहाँ पर आप schedule में देख सकते हैं Q2 2021 में यानि April, May, June के मंद में और दोस्तो जातक मेरा मानना है कि में के मन्त में में एंड तक जो beta testing है वो यहाँ पर start हो जाएगी और line wise यहाँ पर devices में update rollout होगा और beta testing का बिलकुल भी यह मतलब नहीं है कि सबको update rollout हो जाएगा कुछी limited seats होंगी 400-500 उससे भी कम हो सकती है और एवरी मन्त यहाँ पर कुछ और seats के लिए update rollout होगा तो final update rollout होते होते दोस्तों आमान के चलिए September तक मन्त आ जाएगा तो तब तक तो यह Android 12 का जो stable update है वो भी यहाँ पर OnePlus, Google के devices के लिए rollout होना start हो जाएगा तो ऐसे मैं मैं यही बोल होगा कि Realme को update process पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए क्योंकि आर काफी जादा slow process है तो इसको थोड़ा fast करने की जुरूत है जैसे Samsung, Xiaomi या OnePlus प्रॉइट करता updates तो सभी devices में 3-4 महिने में update rollout कर देता है लेकिन Realme 10-12 महिने तक का time लगा देता है तो इसको थोड़ा ध्यान देने की जुरूत है क्योंकि आर सभी लोग excited रहते update के features को test करने के लिए तो दोस्तो ये थी वीडियो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी update में ज्यादा changes नहीं है क्योंकि है developers already busy है 2.0 की testing में तो 1.0 के updates तो आपको मिलेंगे तब तक 2.0 rollout नहीं होता लेकिन वही normal updates मिलेंगे कोई नया feature add नहीं होगा नया feature 2.0 Android 11 में add होंगे और दोस्तों अगर आप Redmi Note 10 series के devices में interested है तो वो devices मेरे पास आचुके Redmi Note 10, Redmi Note 10 Pro Max और जल्दी Realme 8 series भी हम purchase करेंगे तो Note 10 series तब तक आप enjoy कर सकते हैं उनके unboxing video tips and tricks and जो बाकी test वाली videos है बैटरी test वो जल्दी आपको मैल जाएगी तो उसके लिए चैनल पर आप stay tuned रहे और जैसे मैं बना दूँगा उपराई बटन पे and description में मैं आपको provide कर दूँगा तो दोस्तो ये थी आज की video I hope आपको video पसंद आई होगी तो video like कर देना और चैनल को भी तक आपने subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लो यार बिल्कुल free है subscribe करना तो आज की video के लिए इतना ही मिलेंगे next video में तब तक के लिए जैहीं जैबारत and take care